आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय की वित्त समिति की बैठक खंदारी परिसर स्थित अतिथि गृह में कुलपति प्रोफेसर अशोक मित्तल की अध्यक्षता में संपन्न हुई, जिसमें सर्वसम्मति से निम्न निर्णय लिए गए। वित्तीय वर्ष 2016-17, 17-18 और 18-19 की बैलेंस शीट पारित की गई और निर्णय लिया गया कि आगामी बैठक में वित्तीय वर्ष 2019 और 20 की बैलेंस शीट भी प्रस्तुत की जाएगी। औटा अध्यक्ष और महामंत्री ने प्रस्ताव दिया था कि Covid19 की असाधारण परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए प्रायोगिक और मौखिक परीक्षा आने वाले परीक्षकों को स्वयं के वाहन अथवा टैक्सी से आने जाने की अनुमति दी जाए। इसे स्वीकृत कर दिया गया। शासन आदेश के अनुसार यात्रा भत्ता का भुगतान किया जाएगा। स्ववित्त पोषित महाविद्यालय द्वारा एफडीआर के रूप में जमा कराए जाने वाले संबद्धता शुल्क के लिए अब विश्वविद्यालय द्वारा एक खाता अलग से खोला जाएगा, जिसमें आरटीजीएस के माध्यम से संबद्धता शुल्क जमा किया जाएगा। आईईटी और फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के मानकों के अनुसार वेतन प्रदान करने के लिए एक समिति का गठन किया गया। इसमें वित्त अधिकारी, कुल सचिव, आईक्यूसी के चेयरमैन प्रोफेसर अजय तनेजा और आईआईटी के निदेशक प्रोफेसर बीके सारस्वत होंगे। समिति की संस्तुतियों पर आगामी कार्यवाही की जाएगी। आईईटी और फार्मेसी के संविदा शिक्षकों को शिक्षण कार्य विधिवत रूप से प्रारंभ होने के बाद दिनांक 1 जनवरी 2021 से एक समान रूप से पैंतीस हजार प्रति माह का वेतन प्रदान किया जाएगा। आईटीएचएम के निदेशक प्रोफेसर लवकुश मिश्रा द्वारा प्रस्ताव दिया गया था कि उनके यहाँ केवल दो ही स्थायी शिक्षक हैं, अतः उनके यहाँ संचालित होने वाले स्ववित्त पोषित पाठ्यक्रमों में शिक्षकों और अन्य स्टाफ की आवश्यकता है। प्रस्ताव अपूर्ण होने के कारण अस्वीकृत कर दिया गया। यह भी निर्णय लिया गया कि शिक्षकों अथवा कर्मचारियों से संबंधित वेतन वृद्धि के प्रकरण विचारार्थ नहीं रखे जाएंगे। यह प्रस्ताव सामूहिक होने चाहिए। संविदा कर्मचारियों का वेतन वृद्धि का प्रकरण आगामी वित्त समिति में विचार हेतु प्रस्तुत किया जाएगा। बैठक की अध्यक्षता कुलपति प्रोफेसर अशोक मित्तल ने की। वित्त मंत्री ए के सिंह, कुलसचिव डॉक्टर अंजनी कुमार मिश्रा, परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर राजीव कुमार, क्षेत्रीय उच्च शिक्षा अधिकारी डॉक्टर योगेंद्र सिंह, डॉक्टर दिनेश कुमार, अपर निदेशक अपर निदेशक कोषागार आगरा मंडल, सेना निवृत्त निदेशक वित्त, सहायक कुलसचिव अजय कुमार गौतम और ममता सिंह बैठक में शामिल हुए। सी न्यूज़ के लिए लक्ष्मीराज सिंह की रिपोर्ट।